नमस्कार मैं पाइल शुकला आप सभी का स्वागत है इन 24 नीउज की खास पेशकस अ मर्यादित नेता जी हाँ पिछले 24 घंटे में देशो महराष्ट की सियासत में कुछ ऐसा देखने को मिला है कि नेता अपनी मर्यादा तक भूल गये दरसा सोम मोहर को राष्टपती के अभी भाषण पर चर्चा में शामिल हुए लोगसभा के नेता प्रतिपक्ष राहूल गांदी ने संसद में हिंदू और हिंसा को लेकर भाजपा पर हमला बोला जिसको लेकर दिल्ली से लेकर महराष्ट तक संग्राम छुड़ गया आई ये पहले हम आपको सुनाते हैं कि आकिर कॉंग्रेस नेता राहूल गांदी ने क्या कुछ कहा है शिव जी कहते हैं दरो मत दराओ मत अभेमुत्रा दिखाते हैं अहिंसा की बात करते हैं त्रिशूल को जमी में गार देते हैं और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 असत्य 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 अप हिंदू हो ही नहीं अपर प्रटीख निए रिग्समारा प्रटीख है राहुल गांदी के इस बयान पर इतना हंगामा मचा कि महराष्ट की विधान परिशत में गाली गलोष तक हो गई दरसल राहुल गांदी के बयान को लेकर भाजपा के विधायकों ने आपत्ति जता तेवे सदन में हंगामा किया इसके बाद महाविकास अगाडी के विधायकों ने पलट वार किया और दोनों गुटों के विधायकों के बीच तीखी नोग जोग देखने को मिली फिर बाद गाली गलोश तक पहुच गई इसका विडियो भी सामने आया है जिसमें विधान परिशत के बीतर विपक्ष के नेता अंबादास दानवे गाली देते हुए सुने गए हैं इसके बाद शियु सेना यूबिटी के नेता अंबादास दानवे ने कहा कि उन्होंने गाली गलोश इसलिए की क्योंकि बीजेपी के लोग अंकार पूर्वक बात कर रहे थे आपको बता दे कि विधायव प्रसाद लाड और प्रविर दरेकर ने सदन के बीतर राहूल गांदी के बयान पर कड़ी प्रतिक्रिया दी उन्होंने राहूल की बयान को हिंदूों का अपमान बताया वहीं अंबादास दानवे के विहार पर भी भाजपा विधाईकों ने कड़ा एतराज जतातेवे माफी की मांगी है उन्होंने कहा कि जब तक अंबादास दानवे बापी नहीं मांगेंगे तब तक सदन नहीं चलने दिया जाएगा सबागरव में लोकसबा में विरोधी पक्षनेता राहूल गांधी जी ने भगवान शिवशंकर का और उनके त्रिशूल का नाम लेकर हिंदू समाज हिंसक है हिंसक है हिंसक है इस तरीकी की अबद्र भाषा लोकसबा में की जिसका मानन ये प्रधान मंतरी ने तीवर शब्द में निशेत किया और कहां कि इस तरीके का हिंदों का अपमान सबागरो में और हिंदूस्तान में सहा नहीं जाएगा और इसी विशे को लेकर जब ये बात हमारे ध्यान में आई ज्यान में आई मीडिया के माध्यम से हमने सबागरो में विशे रखने की कोशिश की हमारे गटनेता प्रविन दरेकर जी हमारे नेता सन्मानने श्रिकान भारतिय जी हमारी बहन सभी सदच्य ने ये विशे रखा विशे रखने के बाद महाविकास आगाडी के सभी सदस्य ने सभागुरों में हंगामा करने की कोशिश की इसने सभागुरों पाच मिनिट के लिए ताकूब किया गया लेकिन फिर से जब सभागुरों शुरू हुआ तो माननिय प्रवीन दरेकर जी ने अपनी बात रखते हुए इस चीज का निशेत किया और मैंने यह चीज कही कि यहाँ पर राहुल गामदी के निशेत का ठराव करकर लोग समा में भेजा जाए और उसके उपर या तो विरोधी पक्षेनेता इस पर जवाब दे विरोधी पक्षेनेता अंबादाज दानवे जी जब जवाब देने के लिए खड़े हुए तब भी मेरा भाशन चालू था उन्होंने सभी सदश्यों के सामने मेरे साथ घैर वहवार किया हमारी महिला सदस्य वहां थी चेर के उपर सभापती के नाते हमारी सभापती निलमताई गोडे थी उसके बावजूद बहन और मा के उपर से सभागुरा के अंदर माईक के उपर गाली देने का काम विरोधी पक्षेनेता अंबादाज दानवे जी ने किया है हिंदों का अपमान अंबादाज दानवे ने किया है मैं उसका निशेत करता हूँ और इस माध्यम से मैं उबाटा के सभी नेताओं को अवान करना चाहता हूँ कि राहूल गांदी ने जीस तरीके से हिंदों का अपमान किया है क्या वो उसका समर्तन करते है हमारी माता बेहनों को गाली देने का काम जो अंबादास दानवे ने किया है उसका समर्तन करते है नहीं तो इस बारे में पत्रकार परिशद लेकर सनमानन ये उद्दो ठाकरे उनकी भूमी का सपस्त करे नहीं तो हम सबागरुआ चलने नहीं देंगे जब तक अंबादास दानवे जी का राजी नामा विरोधी पक्षे नेतापत से नहीं होता या उन्हें निलम्मित किया नहीं जाता क्योंकि इस सभागरों में एक सदस्य ने किसी सहिनिक के बारे में बात की थी तो हमने उन्हें तीन साल के लिए निलम्मित किया था उस चीच को फिर दोराना चाता हूँ हमारी बहनों के सामने माता बहनों के उपर से गाली देने वाले अंबादास दान्वे को निलम्बित किया जाए और विरोधी पक्षे नेतापत का उनका राजी नमा लिया जाए ये मेरी मांग है बहराल अब देखना होगा कि राहूल के बयान पर शुरू हुआ संग्राम कहां जाकर ठमता है लेकि जिस तरीके से महराष्ट में सदन के भीत्तर नेताओं ने बद जुबानी की है इसे बरदाश्ट नहीं किया जा सकता नेताओं को हमेशा मर्यादा में रहने की जरूरत है लेकिन यहां सदन के भीत्तर अमर्यादित भाषा का इस्तमाल कर नेताओं ने न सिर्फ अपनी छवी खराप किये बलकि कई सवाल या निशान भी अब उन पर लग गये हैं विधान सबा हो या फिर सदन यहां जनता की महत्वकान शाओ अकान शाओ और उमीदों पर चर्चा होती है जनता की भलाई के लिए फैसले लिये जाते हैं ऐसी पवित्र जगव पर इस तरह से गाली गलोज करना कतई सही नहीं हो सकता हालां की आपती जनक शब्द इस्तेमाल करने को लेकर विधान परिशत के नेता विपक्ष अंबादास दानवे के खिलाब बड़ी कारवाई की गई है उन्हें सदन से पांस दिन के लिए निलंबित कर दिया गया है वही अब देखना यह अभी दिल्चस्प होगा कि क्या श्यूसेना यूबित के नेता अंबादास दान वे अपने इस मर्यादित वेवहर के लिए माफी मांगते हैं या नहीं फिलाल के लिए इतना ही जल्दी इसी तरह की खास पिश्कस के साथ मैं पूना उपस्तित होंगे तब तक के लिए मुझे दीजिये जाजर नमस्का